Welcome back everyone, welcome to civil services study geography. Test number है ये 552 और एक इंपॉर्टेंट टॉपिक चल रहा है ज्योग्राफी में, संरचना एवं भू आकृतिक विज्ञान। बहुत बड़ा टॉपिक है ये, इससे पहले भी प्रश्न बनाए होंगे लेकिन थोड़ा इस बार डीप में एक एक निकाल निकाल के क्वेश्चन बनाए जा रहे हैं, तो अच्छे से इसका रिवीजन कर लीजिएगा। दो पार्ट इसके कंप्लीट हो गए हैं, यह है इसका Part-III। इसके कम से कम छः सात पार्ट बनाने पड़ेंगे तब जाके कंप्लीट होगा, कम से कम छः तो बनाने पड़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, वरना एक में आ जाएगा, वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा दो घंटे का, तो आधे तक छोड़ के भाग जाएंगे उसको देखकर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, उसी के आगे से कंटिन्यू करेंगे जहाँ तक पहुँच गए थे। इसमें इंपॉर्टेंट है ये। तो क्वेश्चन नंबर पर वन पर आ जाइए। आज दस सितंबर 2020 हो गई है और चार अक्टूबर का एग्ज़ाम है, समय कम है। निम्नलिखित में से कौन पश्चिमी घाट के संदर्भ में सही है? पहला स्टेटमेंट है, पश्चिमी घाट की ऊंचाई उत्तर से दक्षिण की ओर घटती जाती है। देखिए जब भी ज्योग्राफी के प्रश्न आए माइंड में चलना चाहिए, वेस्टर्न घाट यहाँ से यहाँ तक फैला है ना। तो पहला स्टेटमेंट कह रहा है उत्तर से दक्षिण की ओर घटती जाती है, ऊपर से नीचे आओगे तो घटती जाती है। क्या घटती जाती है? ऊंचाई, जो कि गलत है, घटती नहीं जाती, बढ़ती जाती है। अधिकांश प्रायद्वीपीय नदियों की उत्पत्ति पश्चिमी घाट से होती है, बिल्कुल होती है। पश्चिमी घाट सतत है और इसे केवल दर्रों के द्वारा ही पार किया जा सकता है। सही है गलत? सही है। दूसरा तीसरा सही है, पहला गलत है, सी। तो देखिए पश्चिमी घाट की ऊंचाई उत्तर से दक्षिण की ओर बढ़ती चली जाती है, ना कि घटती जाती है। इन सब चीज़ों को याद रखना। ज़्यादातर पश्चिमी प्रायद्वीपीय नदियों की उत्पत्ति जो है पश्चिमी घाट से होती है, जैसे कि कृष्णा, कावेरी, गोदावरी, भीमा, तुंगभद्रा आदि। पश्चिमी घाट पश्चिमी घाट पश्चिमी तट के समानांतर स्थित है तथा वे सतत हैं और उन्हें केवल दर्रों के द्वारा ही पार किया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर टू है, यह पश्चिमी घाट का प्रमुख दर्रा है जो कि महाराष्ट्र में अवस्थित है और पश्चिमी घाट के सह्याद्री श्रेणी में अवस्थित यह पर्वतीय दर्रा मुंबई को नासिक से जोड़ता है। ये कौन सा दर्रा है बताइए? इंपॉर्टेंट है। वेस्टर्न घाट को किन किन नामों से जाना जाता है, मैंने कल बताया था आपको। दक्कन का पठार, याद आया कुछ? दक्कन का पठार का पश्चिमी भाग है पश्चिमी घाट और पूर्वी भाग है उसका पूर्वी घाट। उत्तर में क्या है? सतपुड़ा, मैकाल और महादेव पहाड़ियाँ, याद रखिएगा इस सब चीज़ को। प्रायद्वीपीय भारत को कितने भागों में बांटा गया था? प्रायद्वीपीय पठार को तीन पार्ट में, दक्कन का पठार, दक्कन का पठार और दूसरा कौन सा? उच्च मध्य भूभाग, और तीसरा कौन सा? उत्तर पूर्वी पठार, जो मेघालय का पठार है प्रायद्वीपीय पठार के हिस्सा है वो भी, और असम का कार्बी एकलांग वो भी प्रायद्वीपीय पठार का हिस्सा है। फिलहाल इसका उत्तर दीजिए तो क्या है? थाल घाट। थाल घाट दर्रा जो है वो मुंबई को नासिक से जोड़ता है, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। और मुंबई को पुणे से कौन सा जोड़ता है? भोर घाट दर्रा। इन दोनों में क्या कॉमन है? ये दोनों के दोनों महाराष्ट्र के दर्रे हैं। दिफू अरुणाचल प्रदेश का है, पालघाट केरल का है।
तो देखिए थाल घाट पश्चिमी घाट का एक प्रमुख दर्रा है जो कि महाराष्ट्र में अवस्थित है। पश्चिमी घाट के सह्याद्री श्रेणी में अवस्थित यह पर्वतीय दर्रा मुंबई को नासिक से जोड़ता है। बात करें भोर घाट की तो भोर घाट जो है महाराष्ट्र राज्य में पश्चिमी घाट श्रेणी में स्थित एक बेहद खूबसूरत दर्रा है। यह दर्रा मुंबई को पुणे से जोड़ता है। तो मुंबई को नासिक से जोड़ रहा है कौन सा दर्रा? थालघाट दर्रा। मुंबई को पुणे से जोड़ रहा है कौन सा दर्रा? भोरघाट दर्रा। बात करें पालघाट दर्रे की तो पालघाट पश्चिमी घाट में अवस्थित एक दर्रा है और यह दर्रा जो है दक्षिण भारत के केरल राज्य में स्थित है। नीलगिरी पहाड़ियों व अन्नामलाई पहाड़ियों के बीच स्थित यह दर्रा केरल तथा तमिलनाडु राज्यों के बीच यातायात के लिए प्रमुख मार्ग की भूमिका निभाता है। बात करें दिफू दर्रे की तो दिफू दर्रा भारत व म्यांमार के बीच अवस्थित अरुणाचल प्रदेश में अवस्थित है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थ्री पर आ जाइए। इनमें से कौन सी पहाड़ियाँ वेस्टर्न घाट के अंतर्गत शामिल है बताइए। पश्चिमी घाट के अंतर्गत कौन सी पहाड़ियाँ शामिल है? कल बताया था ना, कल बताया था, क्या बताया था? इंडिया का मैप बनाते हैं जल्दी से, सुंदर सा बनाते हैं। यह है तमिलनाडु, यह है केरल और यह है कर्नाटक। ऊपर चले जाओगे तो गोवा, फिर उसके ऊपर है महाराष्ट्र, यह है गुजरात। अपने को फ़िलहाल तीन से काम है तो थोड़ा सा छोटा कर देते हैं। ये तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक। तो देखिए जो अन्नामलाई है इस केरल में, केरल में पश्चिमी घाट को अन्नामलाई और इलायची पहाड़ियाँ कहा जाता है। कहा जाता है कि नहीं कहा जाता? तो ए करेक्ट हो जाएगा यहाँ पर और फोर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पर। अब नीलगिरी कहा जाता है किसमें? तमिलनाडु में। ये तमिलनाडु है, ये केरल है, ये कर्नाटक है। तो मैंने क्या बताया था कल, तमिलनाडु और कर्नाटक में क्या कहा जाता है? इनको नीलगिरी कहा जाता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? एक, दो और चार हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। महेंद्रगिरी पूर्वी घाट के अंतर्गत आता है। पालकोंडा, जाबादी और नलंबा ये सब पूर्वी घाट के अंतर्गत आते हैं। तो दक्कन पठार के पूर्वी एवं पश्चिमी सिरे पर क्रमशः पूर्वी तथा पश्चिमी घाट स्थित है, जैसे कि कल बताया होगा। पश्चिमी घाट की प्रमुख पहाड़ियाँ कौन कौन सी हैं? सह्याद्री, पश्चिमी घाट को सह्याद्री महाराष्ट्र में कहा जाता है। नीलगिरी कर्नाटक और तमिलनाडु में कहा जाता है। अन्नामलाई और कार्डमम किस में कहा जाता है? केरल में कहा जाता है। बात करें पूर्वी घाट की तो पश्चिमी घाट की हो गई। जो पूर्वी घाट है, जो पूर्वी घाट है उसकी मुख्य पहाड़ियाँ कौन सी है? जावादी पहाड़ियाँ, पालकोंडा पहाड़ियाँ, नलम्बा पहाड़ियाँ और महेंद्रगिरी पहाड़ियाँ, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर फोर है, प्रायद्वीपीय पठार की सबसे ऊंची चोटी का नाम बताइए। तो ये इंपॉर्टेंट है प्रश्न, छोटे एग्जाम में या दूसरे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में बहुत पूछा जाता है। प्रायद्वीपीय पठार की सबसे ऊंची चोटी अन्नामुडी, अन्नामुडी है अन्नामलाई पहाड़ियों की। अन्नामलाई पहाड़ियाँ कहाँ पर है पता है आपको? केरल में है। अगर पूछा जाए दूसरी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है तो वो है डोडा बेटा, ये नीलगिरी की, याद रखना, इसको मिक्सअप मार के ऊपर नीचे मत कर देना। तो प्रायद्वीपीय पठार की सबसे ऊंची चोटी का नाम अन्नाईमुडी है, दो हज़ार छः सौ पचानवे मीटर। ये पश्चिमी घाट की अन्नामलाई पहाड़ियों में स्थित है। दूसरी सबसे ऊंची है डोडा बेटा। डोडा बेटा किसकी है? नीलगिरी तमिलनाडु की।
क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट निम्न में से किन पहाड़ियों में आकर मिलते हैं? ये तो बिल्कुल लॉलीपॉप जैसा प्रश्न है, नीलगिरी में मिलते हैं, ये इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा गया है। तो पूर्वी एवं पश्चिमी घाट नीलगिरी पहाड़ियों में आपस में मिलते हैं। पश्चिमी घाट को तमिलनाडु और कर्नाटक में नीलगिरी कहा जाता है। पश्चिमी घाट को तमिलनाडु और कर्नाटक में नीलगिरी कहा जाता है, जबकि केरल में अन्नामलाई और कार्डमम कहा जाता है, याद रखना। नंबर सिक्स पर आ जाइए। निम्न कथनों पर विचार करना है, चार चार स्टेटमेंट हैं और देखकर डर भी लग रहा होगा कि क्या क्या है, क्या क्या है ये। पहला स्टेटमेंट है पश्चिमी घाट, लेकिन एक से कटेगा, ध्यान दीजिएगा। पश्चिमी घाट पूर्वी घाट की अपेक्षा ऊंचा है। ऊंचा है क्या? पश्चिमी घाट का विस्तार सतत है, जबकि पूर्वी घाट का विस्तार सतत नहीं है। पूर्वी घाट का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर जिंदगाड़ा है। जिंदगाड़ा है या महेंद्रगिरी है? उडगमंगलम यानी ऊटी तमिलनाडु राज्य का एक पर्वतीय शहर है जो इलायची पहाड़ियों पर अवस्थित है। देखिए ऊटी एक बहुत ही अच्छा हिल स्टेशन है, दूसरे हिल स्टेशन की तरह लाइक मनाली, शिमला, नैनीताल, तो उसी तरह ऊटी भी है। बहुत सारे आपने देखा होगा, गए होंगे ऊटी। तो देखिए जो ऊटी है, उडगमंगलम है कहाँ पर? तमिलनाडु में है। अब तमिलनाडु में वेस्टर्न घाट को क्या कहा जाता है? इलायची थोड़ी कहा जाता है, नीलगिरी कहा जाता है ना? कहा जाता है कि नहीं कहा जाता? तो गलत है स्टेटमेंट डी, करो एलिमिनेट जहाँ जहाँ चार है वो नहीं होगा। बिल्कुल इसका आंसर हो जाएगा वन टू थ्री। पश्चिमी घाट सबसे ऊंचा शिखर जो है, पश्चिमी सॉरी पूर्वी घाट का सबसे ऊंचा शिखर जो है वो क्या है? जिंगधाड़ा है, करेक्ट है। पश्चिमी घाट का विस्तार जो है वो सतत है, जबकि पूर्वी घाट का सतत नहीं है। पश्चिमी घाट पूर्वी घाट की अपेक्षा ऊंचा है। तो देखिए इसका आंसर जो हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, क्योंकि चौथा वाला जो स्टेटमेंट हो जाएगा वो गलत हो जाएगा सब में। वन टू थ्री। तो देखिए उडगमंगलम या ऊटी जो है तमिलनाडु राज्य का एक पर्वतीय शहर है जो कि नीलगिरी पहाड़ियों पर अवस्थित है, ना कि इलायची या फिर कार्डमम में। अब देखिए पश्चिमी घाट जो है पूर्वी घाट की अपेक्षा ऊंचा है। पूर्वी घाट की 600 मीटर की औसत ऊंचाई की तुलना में जो वेस्टर्न घाट है, पश्चिमी घाट है, उसकी ऊंचाई है 900 से 1600 मीटर तक। पश्चिमी घाट का विस्तार सतत है, जबकि पूर्वी घाट का विस्तार सतत नहीं है। पश्चिमी घाट में पर्वतीय वर्षा होती है। यह वर्षा घाट के पश्चिमी ढाल पर आर्द्र हवा से टकराकर ऊपर उठने के कारण होती है। देखिए एक एक पॉइंट जो है बुलेट पॉइंट है, इंपॉर्टेंट है, इनको याद कर लीजिएगा। पूर्वी घाट के दक्षिण पश्चिम में सेवराय तथा जावेदी की पहाड़ियाँ स्थित हैं और पूर्वी घाट का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर जो है 1690 मीटर, नाम क्या उसका? जिंगधाड़ा। क्या नाम है? जिंदगाड़ा, जिंदगाड़ा। तथा महेंद्रगिरी जो है इस घाट की एक महत्वपूर्ण चोटी है।
और इस घाट का जो अधिकांश है, जो अपर्दन है, वो अधिकांश मतलब काफ़ी अपर्दन इस घाट का जो है वो हो चुका है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। तीन स्टेटमेंट है यहाँ पर, बताना कि इनमें से कौन सा करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट है, प्रायद्वीपीय पठार को तीन भागों में बांटा गया है। कल बताया था, आज भी बताया था। तो प्रायद्वीपीय भाटर भाग प्रायद्वीपीय पठार को तीन भागों में बांटा गया है। कौन सा है? दक्कन का पठार हो गया, उत्तर पूर्वी पठार हो गया और मध्य उच्च भूमि। प्रायद्वीपीय पठार कायांतरित प्रक्रियाओं से गुजर चुका है और इसके पश्चिम में अरावली पर्वत मध्य उच्च भूभाग की सीमा बनाता है। यह अवशिष्ट पर्वत के उत्कृष्ट उदाहरण है। कौन सा? अरावली। अरावली इसके पश्चिम में, हाँ बिल्कुल करेक्ट है। दूसरा तीसरा सारे करेक्ट हैं। इसका आंसर हो जाएगा option number D one two three. तो देखिए प्रायद्वीपीय पठार को तीन भागों में बांटा जाता है। एक तो दक्कन का पठार है, मध्य उच्च भूभाग है और कौन सा है? उत्तर पूर्वी पठार। अब देखिए नर्मदा नदी के उत्तर में प्रायद्वीपीय पठार का वह भाग जो कि मालवा के पठार के अधिकतर भागों में भागों पर फैलता है, उसे मध्य उच्च भूभाग के नाम से जाना जाता है। अपने भूगर्भीय इतिहास से यह क्षेत्र कायांतरित प्रक्रियाओं से जो है वो गुजर चुका है। अपने भूगर्भीय इतिहास में यह क्षेत्र कायांतरित प्रक्रियाओं से गुजर चुका है और कायांतरित चट्टानों जैसे कि संगमरमर, स्लेट और नीस की उपस्थिति इसका प्रमाण है। पश्चिम में अरावली पर्वत है और मध्य उच्च भूभाग की सीमा बनाता है वो। यह अवशिष्ट पर्वत के उत्कृष्ट उदाहरण है अरावली, जो कि काफ़ी हद तक अपर्दित हैं और इनकी जो श्रृंखला है वो टूटी हुई है। क्वेश्चन नंबर एट है, आठवां प्रश्न है, मेघालय के पठार के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? मेघालय का पठार प्रायद्वीपीय पठार का ही विस्तार है, बिल्कुल है। मेघालय का पठार पर खनिज पदार्थों के निक्षेप उपस्थित नहीं है। मेघालय के पठार पर अवस्थित चेरापूंजी नग्न चट्टानों से ढका स्थल है और यहाँ वनस्पतियाँ लगभग नहीं के बराबर हैं। देखिए करेक्ट है ये वाला तीसरा वाला स्टेटमेंट। मेघालय के पठार पर अवस्थित जो चेरापूंजी है वो नग्न चट्टानों से ढका स्थल है और यहाँ वनस्पतियाँ नहीं के बराबर हैं, जबकि बहुत ज़्यादा वर्षा होती है यहाँ पर। और पहले प्रश्न में यही था कि विश्व में सबसे ज़्यादा वर्षा कहाँ होती है? चेरापूंजी में। लेकिन अभी काफ़ी विगत कुछ वर्षों में जो इसका आंसर है मौसिनराम मेघालय है। तो नग्न चट्टानों से ढका है और यहाँ वनस्पतियाँ नहीं के बराबर हैं, इतनी ज़्यादा बारिश होने के बाद भी। मेघालय का पठार प्रायद्वीप पठार का भाग है, करेक्ट है। मेघालय के पठार में खनिज तत्व के निक्षेप है ही नहीं, गलत है स्टेटमेंट। देखिए जैसे छोटा नागपुर पठार में जो खनिज का भंडार है, उसी तरह से मेघालय के पठार में भी खनिज का भंडार है, गलत है सेकंड वाला स्टेटमेंट, एलिमिनेट कर दीजिए इसको। इसका आंसर हो जाएगा केवल एक और तीन, ऑप्शन नंबर सी। तो देखिए कथन एक और तीन सही है यहाँ पर। भारत के उत्तर पूर्व का पठार प्रायद्वीपीय पठार का ही विस्तारित भाग है। छोटा नागपुर के पठार की तरह मेघालय का पठार भी कोयला, लोहा और सिलिमेनाइट चूने का पत्थर और यूरेनियम जैसे खनिज पदार्थों का भंडार है। उत्तर पूर्वी पठार क्षेत्र में अधिकतर वर्षा दक्षिण पश्चिमी मानसून से होती है। परिणाम स्वरूप मेघालय का पठार एक अति अपर्दित भूतल है। इसी कारण जो है चेरापूंजी नग्न चट्टानों से ढका स्थल है और यहाँ जो वनस्पति है लगभग नहीं के बराबर है। नोकरेक मेघालय पठार की सबसे ऊंची चोटी है, नोकरेक। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? पहला स्टेटमेंट है, उत्तर पूर्वी पठारी क्षेत्र में अधिकतर वर्षा दक्षिण पश्चिमी मानसून से होती है। मेघालय का पठार अति अपर्दित भूतल है। चेरापूंजी नग्न चट्टानों से ढका स्थल है और यहाँ वनस्पति नहीं के बराबर है। अभी तो था एक्सप्लेनेशन में। नोकरेक मेघालय पठार की सबसे ऊंची चोटी है। बिल्कुल ये तो सारे के सारे करेक्ट हैं। इसका आंसर हो जाएगा option number D, one two three four. तो देखिए सारे के सारे करेक्ट हैं स्टेटमेंट। उत्तर पूर्वी पठारी क्षेत्र में अधिकतर वर्षा जो है दक्षिण पश्चिमी मानसून से होती है। परिणाम स्वरूप मेघालय का पठार अति अपर्दित भूतल है। चेरापूंजी नग्न चट्टानों से ढका स्थल है और यहाँ वनस्पति लगभग नहीं के बराबर है। नोकरेक मेघालय की सबसे ऊंची चोटी है। दसवां प्रश्न है, अंतिम प्रश्न पर आ जाइए। मेघालय पठार को तीन भागों में बांटा गया है, जो हैं गारो पहाड़ियाँ, खासी पहाड़ियाँ, जयंती पहाड़ियाँ। आपने नाम सुना होगा ये। अब बताइए इन पहाड़ियों के विभाजन का आधार क्या है, किस आधार पर बांटा गया है इनको? वनस्पतियों के आधार पर, जनजातियों के आधार पर, स्थलीय स्थलाकृति विभिन्नता के आधार पर, या फिर वर्षा की मात्रा के आधार पर। देखिए मेघालय को तीन भागों में बांटा गया है, गारो पहाड़ियाँ, खासी पहाड़ियाँ और जयंतिया पहाड़ियाँ। इनको ये विभाजन करने का जो आधार है वो है जनजातियाँ, गारो खासी जनजातियाँ। बी है इसका आंसर। तो देखिए मेघालय के पठार पर आवास करने वाली जनजातियों के नाम के आधार पर इस पठार को तीन भागों में, कितने भागों में? तीन भागों में बांटा गया है, गारो पहाड़ियाँ, खासी पहाड़ियाँ और जयंतिया पहाड़ियाँ। तो जनजातियाँ हैं, ट्राइब हैं। तो दस प्रश्न थे इंपॉर्टेंट, अच्छे से इसका रिवीजन कर लीजिएगा। ये पार्ट थर्ड था भू संरचनात्मक से संबंधित प्रश्न ज्योग्राफी के। धन्यवाद।